वेल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी हुई एक और धमाकेदार और एक्स्क्लूजिव खबर के साथ एक बार फिर हम आप सभी दर्श्कों के सामने हाजिर हैं दोस्तों बिग बॉस सीजन 14 के घर में राहुल वैदी की वापसी हो गई राहुल वैदी ने क्या कहा? राहुल वैदी ने ये कहा रूबिना दिलायक के आखों के सामने वो आकर ये बोलते गए कि एक था राजा, एक थी रानी, राजा आवापस आ गया और खतम करेगा ये कहानी इस पर जो है फैंस जो है वो काफी मज़ेदार कमेंट कर रहे हैं और आज के खास रिपोर्ट में हम आपको ये ही बात बताएं कि दोस्तों पूरे विस्तार से लेकिन इस से पहले अगर अबी तक आपने हमारी यूटूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो स साती साथ बेल आइकन के घंटे को दबाना बिल्कुल भी न भुलें तो चलिए बिना देरी क्योवे वीडियो के शुरुआत करते हैं और साती साथ हम आपको बता देना चाहते हैं कि राहुल वैद्द के राजा रानी के कमेंट पर आखिर क्या किस तरह से रियाक्ट कर रहे हैं रुबिना के फैंस बिग बॉस के फैंस आईए हम आपको बताते हैं सबसे पहले कुछ फैंस ने तो काफी नेगेटिव कमेंट कर दिया राहुल वैद्द को लेकर कुछ फैंन ने ये कहा कि राजा वो नहीं होता जो कि रणभूमी में पूरी तरह से अपनी प्रजा को छोड़ कर चला जाए वो राजा जो है वो भगोडा कहलाता है और भगोडा है राहुल वैद्द कुछ लोग जो हैं इस एंगल में बाते कर रहे थे तो वहीं कुछ लोग जो हैं रुबिना के पक्ष में थे रुबिना को सपोर्ट कर रहे थे और रुबिना दिलायक को दर्शक कुछ fans का reaction इस तरह से भी था कि राजा तो आप थे और साती साथ आप मानते थे लेकिन आप भगोडे हैं आप ये क्यों नहीं मान रहे हो राहुल वैद्य जी इस तरह की बाते भी कुछ लोग कह रहे हैं हला कि अगर हम बात करें राजा रानी के कमेंट पर राहुल वैद्य की तो पूरी तरह से काफी mixed reaction सामने आ रहा है और mixed reaction में ज़्यादा तरह लोग जो हैं काफी ट्रोल कर रहे हैं राहुल वैद्य को राजा रानी के कमेंट पर राजा रानी के कमेंट पर उनके बिग बॉस सी 14 के फैंस, रूबिना के फैंस वेल दोस्तों, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं प्लीज हमें अपने कमेंट के तुरू जरू बताएं तब तक ले बने रहे हमारी यूटुब चैनल के साथ वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें चानल को सबस्क्राइब करना बिलकुल भी ना भूले दोस्तों